हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी लोग खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो देखिए, आज हमारे यहाँ का मौसम कुछ इस तरह से है कि हल्की धूप निकल रही है और सामने जो खेत के आगे जो पहाड़ी है उस पर लगे हुए हैं, पवन चक्की लगी हुई है। तो देखिए, वहाँ पर धूप है तो वो इस तरह से चमक रही है। यहाँ से पवन चक्की बहुत ही खूबसूरत दिखाई दे रही है। पवन चक्की की साइड में धूप हो रही है, इसलिए वो ज़्यादा चमकती हुई दिखाई दे रही है। थोड़ी देर बाद यहाँ पर भी, हमारे यहाँ पर भी धूप बहुत तेज़ हो गई थी। धूप तेज़ होने के बाद में फिर शाम के वक्त बारिश होना शुरू हो गई थी, जो बहुत ही तेज़ से बारिश हुई है यहाँ पर। और देखिए, सुबह हम जब सोकर उठे तो इतना रात में पानी आया कि ये हमारा पूरा जो गद्दा है ये पूरी तरह से गीला हो चुका है। ये देखिए, पूरा इस तरह से ये गीला हो गया। पता नहीं पानी अंदर दरवाजे में से पानी किस तरह से अंदर आ गया रूम में, जिससे कि ये गद्दा पूरे पूरा ही गीला हो गया। अब मैं इसे धूप में रख दूँगी ताकि अच्छे से सूख जाए। इसे दो तीन दिन धूप में रखना पड़ेगा ताकि ये अच्छे से सूख जाए। चलिए अब मैं करूँगी खाना बनाने की तैयारी। तो खाने में मैं बनाऊँगी रोटी और sev ka salan, sev की सब्ज़ी। फ्रेंड, मेरी वीडियो को लाइक करें और चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस बना सकूं। मुझे आप लोगों के सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है। फ्रेंड, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। चलिए अब हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं सेव की सब्ज़ी बनाना, जिसके लिए हमें लेना है दो बड़े चम्मच तेल। उसमें हमें डालना है एक छोटा चम्मच जीरा और इसमें हमें डालना है अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट।
हमें अदरक लहसुन प्याज का पेस्ट इसमें ऐड करना है और इसे अच्छी तरह से आपको तल लेना है। इसे अच्छी तरह आपको फ्राई करना है पाँच से छः मिनट के लिए। पाँच से छः मिनट अदरक लहसुन प्याज के पेस्ट को फ्राई करने के बाद आप इसमें ऐड करेंगे नमक। आपको इसमें नमक ऐड करना है। इसके बाद आपको इसमें ऐड करनी है हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर के बाद आपको ऐड करना है धनिया पाउडर। इसके बाद हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च पाउडर आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी डाल सकते हैं फ्रेंड। सभी मसाले मिलाने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है। हमें इसे हाई फ्लेम पर 10 से 15 मिनट के लिए कुक करना है। अच्छे से पानी डाल डाल कर मसाले को भून लेना है ताकि मसाला कच्चा ना रहे। जब तेल मसाले के ऊपर आ जाए तो आप समझ जाएँ कि मसाला भुन चुका है, मसाला फ्राई हो चुका है। इस तरह से पानी डालकर आपको 10 से 15 मिनट के लिए मसाले को अच्छी तरह से फ्राई करना है। देखिए अब 15 मिनट हो चुके हैं और तेल भी ऊपर आ गया है मसाले के, तो मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है। अब इसमें आप अपने हिसाब से पानी डालें, आपको जितना पानी चाहिए सब्जी में उतना पानी डालें और इसमें एक उबाल आने दें। जब इसमें उबाल आ जाए तो आप इसमें सेव डाल दें और गैस को ऑफ़ कर दें। फ्रेंड, अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगी हो तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करिए और वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you friend watching my videos.